नमस्कार, मैं दिव्या अपने चैनल पॉजिटिव वाइब्स पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम will power के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल पॉजिटिव वाइब्स अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे बेल आइकन को दबा के प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे मस्तिष्क में असीमित शक्तियां हैं। प्रकृति ने हमें हर चीज़ समान दी है। हमारी सोच ही है जो हमें दूसरों से अलग करती है। हमारी सोच, हमारे विचार ही हमें अमीर या गरीब बनाते हैं। हमारी सोच ही हमें ताकतवर या कमज़ोर बनाती है। दोस्तों, जब हम छोटे होते हैं तब हमारा मन एक कोरे कागज़ की तरह होता है। बचपन से ही इस पर कुछ ना कुछ लिखा जाने लगता है। जैसे हमारे टीचर्स, पेरेंट्स या हमारे आस पड़ोस के लोग हमें जो कुछ भी सिखाते हैं, जो कुछ भी बताते हैं, वो हमारे दिमाग के अवचेतन मन में छपता जाता है। जैसे ये काम अच्छा है, ये बुरा है, ये कठिन है, ये आसान है, ये संभव है, ये असंभव है। लंबे अंतराल तक ये बातें हमारे मस्तिष्क में स्टोर होती रहती हैं और इन्हीं से हमारी सोच, हमारे विचार डेवलप होते हैं। हमारी सोच ही हमारे व्यक्तित्व का निर्धारण करती है और हमारा व्यक्तित्व ही जीवन में हमारी सफलता और असफलता का निर्णय करता है। दोस्तों, अगर हम किसी कार्य में सफल होना चाहते हैं तो हमें सदैव उसके बारे में सकारात्मक सोच रखनी चाहिए। हम जितना सकारात्मक सोचते हैं, हमारा मस्तिष्क उस कार्य के लिए उतना ही दृढ़ होता जाता है और हमारे अंदर उस कार्य को पूरा करने की क्षमता चमत्कारिक ढंग से डेवलप होने लगती है। इस बात को समझने के लिए चलिए आपको एक कहानी सुनाती हूँ। एक गांव में दो लड़के थे। दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती थी। एक की उम्र सात साल और एक की ग्यारह साल थी। दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती थी। वे हमेशा एक ही साथ रहते, सारे काम एक साथ करते और एक ही साथ खेलते। एक दिन दोनों ने गांव के बाहर जाके पतंग उड़ाने का प्लान बनाया। अगले दिन वे दोनों घर में बिना कुछ बताए गांव के बाहर जाके पतंग उड़ाने लगे। खेलते खेलते शाम हो गई। अचानक बड़े लड़के का पैर एक पत्थर से टकराया और वो ठोकर खा के एक कुएं में गिर गया। जैसे ही वो कुएं में गिरा, वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा।
बाहर खड़े लड़के ने चारों ओर नज़र घुमा के देखा कि उसे दूर दूर तक कोई भी मदद के लिए नज़र आ जाए, लेकिन वहाँ दूर दूर तक कोई भी नहीं था। तभी उसे पास में पड़ी एक रस्सी दिखाई दी। उसने उस रस्सी को उठाया और उसे कुएं में डाल के अपने दोस्त को बोला, इसे कस के पकड़ ले, फिर मैं तुझे ऊपर खींच लूँगा। और फिर वो छोटा लड़का अपनी पूरी ताकत से अपने दोस्त को बाहर खींचने की कोशिश करने लगा और तब तक खींचता रहा, तब तक खींचता रहा जब तक उसका दोस्त बाहर नहीं निकल आया। दोनों दोस्त बहुत खुश थे। बाहर निकल के दोनों एक दूसरे के गले लग के रोने लगे, लेकिन मन ही मन वे इस बात से डर रहे थे कि घर जाके बहुत डांट पड़ने वाली है। लेकिन जब वे वापस गांव पहुंचे तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि जब उन्होंने अपनी आपबीती लोगों को बताई तो किसी ने उनकी बात पे विश्वास ही नहीं किया। किसी को भी इस बात पे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि छोटा बच्चा जो एक पानी की बाल्टी भी अकेले नहीं उठा सकता, उसने अपनी उम्र से बड़े लड़के को कुएं से बाहर निकाल लिया। उस गांव में एक बूढ़े काका जी थे जो उस गांव के सबसे बुजुर्ग इंसान थे। सिर्फ उन्होंने ही उन बच्चों की बात पे यकीन किया। उन्होंने दोनों को अपने पास बुलाया और उनकी सराहना की। सभी गांव वालों को समझ नहीं आ रहा था कि वे इस बात पर यकीन कैसे कर सकते हैं। सभी एक साथ मिलकर उन काका जी के पास पहुंचे और उनसे पूछने लगे कि आप कैसे कह सकते हैं कि ये कार्य संभव है। तो काका जी ने सभी को समझाते हुए कहा, क्यों संभव नहीं है? ये बच्चे बिल्कुल सही कह रहे हैं और ये संभव इसलिए हुआ क्योंकि जब ये घटना घटी उस समय दूर दूर तक इस छोटे बच्चे को ये बताने वाला कोई नहीं था कि तुम ये नहीं कर सकते। कोई ये नहीं था ये बताने के लिए कि तुम उम्र में उससे छोटे हो। वहाँ पे ये बताने वाला कोई नहीं था कि ये कार्य तुम्हारे लिए असंभव है। यहाँ तक कि ये खुद भी इस अवस्था में नहीं था कि वो ये सोच पाए कि वह ये कर पाएगा या नहीं। उसे सिर्फ उस समय अपने दोस्त को बचाना था और उसने वही किया अपनी पूरी दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ। तो दोस्तों, हमारी सकारात्मक सोच और मजबूत दृढ़ इच्छा शक्ति असंभव को भी संभव में बदलने की क्षमता रखती है। Our positive attitude and strong willpower can do amazing things. Thank you.